कि आपने समय भी निकाला और बहुत गंबीरता के साथ अपनी बाते रखी लेकिन मेरा आपसे आगरह है कि अब तक जो कुछ भी चर्चाएं डिस्कसन हुआ है उसमें सभी राजजी इन्वाल है अफसर लेवल पर इन्वाल है दुनिया के अनुभवों को भी शेर लेकिन फिर मंत्रियों का अपना एक विशेश अनुभव होता है पब्लिक लाइफ में काम करने वाले लोगों की विशेश द्रश्टी होती है क्योंकि इन चीजों को अगर आपके सुझाओं मिलेंगे तो मेरा अगरह है कि आप लिखीत में अगर हो सके उतना जल्दी क्योंकि आज भी क अच्छे मुद्धे उठाए सबने कि यह हो यह हो यह हो इससे भी जादा होंगे यह अगर मिल जाएंगे तो हमें अपनी स्ट्रेजी वर्काउट करने में सुभीत आओगी और यह कोई किसे पर थोप नहीं सकता है बारत सरकार निर्णे करें कि हम यह करेंगे और राज्य सर प्रारमन से जुड़े जो प्रेजेंटर्शन हुए उनमें भी काफी जानकारियां उभर कर आई है आज मैं प्रारम में कुछ मंत्रियों से बात की थी जहारा स्थिती जरा बिगड रही है जहां तक वैक्सिन का थवाल है वैक्सिन की स्थिती और डिस्टिपिशन को लेकर जो कुछ भी चर्चाय हुई है एक प्रकार से मीडिया में जो चलता है वो अलग चीज होती है हमें तो इन चीजों को ऑथन्टिकली ही आगे बढ़ना पड़ेगा क्योंकि हम सिस्टिम का हिस्टा है लेकिन फिर भी काफी चित्रस प्रष्ट हुआ है एक समय था है जब हम संगधित प्रयासों ने इस चनोती से मुकाबला किया नुक्षान को कम से कम रखा आज रिकवरी रेट और फेटरलिटी रेट दोनों ही मामलों में भारत दुनिया के अधिकतर देशों से बहुत समली हुई स्थिति में है हम सभी के अथक प्रयासों से देश में से लेकर ट्रीटमेंट का एक बहुत बड़ा नेटवर्क आज काम कर रहा है इस नेटवर्क का लगातार विस्तार भी किया जा रहा है पी एम कैस के माध्यम से ऑक्सीजन और वेंटिलेटर सुपलब्द कराने पर भी विशेश जोर है कोशिच यह है कि देश के मेडिकल कॉल इसलिए अभी 160 से जादा नए ओक्सीजन प्लांट्स के निर्माण की प्रक्रिया अल्ड़ी शुरू की गई है पी एम कैस फंड से देश के अलग-अलग अस्पतालों को हजारों नए वेंटिलेटर से मिलने भी सुनिश्चित हुए हैं वेंटिलेटर के लिए पी एम कैस फ दस महिने के अनुभव के बाद देश के पास परियाप्ट डेटा है क्यों ना के मैनेजमेंट को लेकर एक व्यापक अनुभव है कि आगे की रणनीती बताते समय हमें बीते कुछ महिनों के दोरान देश के लोगों ने हमारे समाज ने कैसे रिप किया है कैसे रिस्पून कि मुझे लगता है इसको भी हमें समझना होगा कि कोरोना क्या दोरान भारत के लोकों का वहवार भी एक तरसे अलग-अलग चरणों में रहा है और अलग-अलग जगा पे अलग-अलग रहा है जैसे हम मोटा-मोटा देखे तो पहला चरण था बना डर था खौप था किसी को यह स अधिक में था और उसी हिसाब से हर कोई रियक कर रहा है था हमने देखा प्रारव में आत्मत्या तक की घटना घटी दी पता चला कोरोना हुआ तो आत्मत्या कर दी इसके बाद धेरी-धेरी-धेरे दुसरा चरण आया दूसरे चरण में लोगों के मन में भाय के साथ-साथ दूसरों के लिए संदे भी जूड़ गया उनको लगना कि इसको करोना हो गया मतलब कुछ गंबीर बापला है दूर भागो एक प्रकार से घर में से भी नफरत का माहूल बन गया और बिमारी की वज़े से समाज में कटने का डर लोगों को लगने लगा इस कारण करोना के ब समझें लोग भाग आए तीसरा चरण सुरुआ और तीसरे चरण में लोग कापी हद तक संबलने लगे अब संक्रमन को स्विकार ने लगे और एनाउस भी करने लगे मुझे तकलिव है मैं आइसोलर कर रहा हूं मैं कॉरोंटाइल कर रहा हूं आप भी करिए जो एक प्रकार से लोग भी अपने आप लोगों को समझाने लगे तक आपने भी देखा होगा कि लोगों में अधे गंबिरता भी आने लगी और हमने देखा कि लोग एलेट भी होटने लगे और इस तीसरे चरण के बाद हम चोथे चरण में पहुंचें जब कोरोना से रीकवरी का रेड ब गया है कि अगर बिमार हो भी गए तो ठीक हो जाएंगे इस वज़े से लाप और वाईव का ये स्टेज बहुत बड़ा व्यापक हो गया है और इसलिए मैंने हमारे त्योहारों की शुरुवात में ही स्पेशली राश्ट के नाम संदेश दे करके सब को हाथ जोड़ करके प अपने अपने आप बचाएं और हमारी जो गल्तियां हुई वही एक खत्रा बन गया थोड़ा डिलाय आ गई इस चौथे चरण में लोगों को कोरोना की गंबीरता के प्रती हमें फिर से जागरू करना ही होगा हम एकदम से वेक्षिन पर सिप तो जिसको काम करना है करेंगे हमें तो कोरोना पर ही फोकस करना है हमें किसी भी हालत में डिलाय नहीं बरतने देनी है हाँ शुरू में कुछ बंदन इसलिए लगाने पड़े ताकि व्यवस्ताइं भी विक्सित करनी थी लोगों को थोड़ा एजुकेट भी करना था अब हमारे पास टीम तयार है लोग भी तयार है थोड़ा अगरा रखेंगे तो चीजे समल सकती हैं जो जो चीज हम तयार करें उसको जरा इंप्लिमेंट करें और हमें आगे अब कोई बढ़े नहीं इसकी चिंदा जुरू करनी होगी कोई नहीं आपना के गहरे समंदर से हम निकल कर हम किनारे की तरफ बढ़ रहे हैं हम सभी के साथ वो पुरानी जो एक शेर साहिरी चलती है ऐसा नहों जाए कि हमारी किस्ति भी वहाँ डूबी जहां पानी कम था ये सिति हमें नहीं आने देनी है सात्यों आज हम दुनिया भर में देख रहे हैं कि जिन देशों में कोरोना कम हो रहा था आपको पूरा चार्ड बताया कैसे तेजी से संक्रवन फैल रहा है हमारी यहां भी कुछ राज्यों में ये ट्रेंड चिंता जरग है है इसलिए हम सभी को सासन प्रसासन को पहले से भ है हमें ट्रांस्मिशन को कम कर लेग लिए अपने प्रयासों को जरा और गती देनी होगी है टेस्टिंग हो कन्फरमेशन, कॉंटक टेसिंग, देटा इन सारी जूड़ी किसी भी तरह की कमी को हमें सरवोच्य प्रासिकता देते हुए उसको ठीक कर रहा होगा पॉजिटिव क्यों बड़ा, आधा क्यों बड़ा, दो क्यों बड़ा, हम राज्य के स्केल पर चर्चा करने के बजाए, अब जितनी लोकलाइज चर्चा करेंगे, शायद हम एड्रेस जल्दी कर पाएंगे, दूसरा हम सबने अनुभव किया है कि RTP PCR टेस्ट का अनुपात बढ़ना चाह जो गरोमा एसलेटर मरीज हैं, उनकी मॉनिटरिंग जादा बहतर तरीके से करनी होगी, आप भी जानते हैं कि अगर वहाँ थोड़ी भी डिलाई रही, तो मरीज बहुत गंबिल सितिमा स्पताल आता है, फिर हम बचा नहीं पाते हैं, जो गाउं है, कमुनिटिटी के स्थर पर हेल सेंटर हैं, उनको भी हमें ज्यादा एक्विप करना ही होगा, गाउं के आजबाद भी इंफासेक्टर ठीक रहे, ऑक्सिजन की सप्लाई परियाप्त रहे, यह हमें देखना होगा, हम लोगों का लक्ष होना चाहिए कि फेटलिटी रेज को एक प्रतिसरत से भी और सबसे बड़ी बात, जागरुपता अभियानों में कोई कमी ना आए, कोरोना से बचाव के लिए जो जरूरी मैसेजिंग है, इसके लिए समाज को जोड़े रखना होगा, जैसे कुछ समय पहले हर संगटन, हर प्रभावी वेक्टिव को हमने एंगेज किया था, उन्हें फिर एक्टिव करना होगा, साथ यो आप भली भादी परिचित है कि कोरोना की वेक्षिन को लेकर, इंटरनेशनली और नेशनली किस तरह की खबरे हां रही है, आज दुनिया में भी और देश में भी, जैसा भी आपको प्रेजेंटेशन में पूरा डीटेल बताए गया, कर करीब करीब आखरी दौर पर वेक्षिन के रिसेट में काम कोंचा है, बारत सरकार हर डवलप्मेंट पर बारीकी से नजर रखे हुए हैं, हम सब के संपर्ग में भी हैं, और अभी ये ताय नहीं है कि वेक्षिन की एक डोज होगी, दोज होगी, तिन डोज होगी, ये भी त सारी चीजों के सवालों के जवाब हमारे पास नहीं है, क्योंकि जो इसके बनाने वाले हैं, दुनिया में जिस प्रकार की कॉर्परेट वर्ल भी है, उनका भी एक कॉंपुटिशन है, दुनिया के देशों के भी अपने अपने डिप्लोमेटिक इंटर्स होते हैं, डबली वियचों से भी हमें इंतजार करना पड़ता हैं, तो हमें यह इन चीजों को वैस्विक संदर महीं आगा बढ़ना पड़ेगा, हम इन्डियन डवलपर्स और मेनिफेक्टर के साथ भी हमारी जो भी टीम काम कर देए, यह पूरी तरह संपर्ग हैं, इसके अलावा ग्लोबल अन्य देशों की गवर्मेंट्स, मल्टिनेटर इंस्टिटूशन्स और साथ ही इंटरनेशनल कमपनीज, सभी के साथ चितना संपर्ग बढ़ सके, जितनी रियल टाइम कम्मुनिकेशन हो, इसके लिए पूरा प्रयास एक व्यवस्ता बनी हुई है, साथ हो कोरोना के अपने लडाई में हमने शर्वात से ही एक-एक देशवाजी का जीवन बचाने को सर्वोच प्रास्पिक्ता दिए, अब वैक्सिन आने के बाद भी हमारी प्रास्पिक्ता यही होगी कि सभी तक कोरोना की वैक्सिन पहुँचे, उसमें तो कोई विवाद हो ही नहीं सकता है लेकि कोरोना की वैक्सिन से जुड़े भारत का अभियान अपने हर नागी के लिए एक प्रकार से नेशनल कमिट्मेंट की तरह है, इतना बड़ा टिक्रा करना अभियान स्मूध हो, सिस्टेमेटिक हो और सस्टेन हो, यह लंबा चलने वाला है इसके लिए हम सभी को, हर सरक को हर संगर्ण को एक जूट हो करके कोडिनेशन के साथ एक टीम के रूप में काम करना ही पड़ेगा, साथियों वैक्सिन को लेकर भारत के पास जैसा अनुभव है, वो दुनिया के बड़े-बड़े देशों को भी नहीं है, हमारे लिए जितनी जरूरी है, स्पीड है, उत को भी वैक्सिन अपने नागरिवकों को देगा, वो हर वैज्यानिक कसोडी पर खरी होगी, जहां तक वैक्सिन के डिस्टुबिशन की बात है, तो उसकी तयारी भी आप सभी राज्यों के साथ मिलकर के की जाय सके रही है, वैक्सिन प्रात्मिक ताके आधार पर किसे लगा जाए जाएगी, ये राज्यों के साथ मिलकर के, ये मोटा मोटा खाका भी आपके सामने रखा है, कि भी अगर इस पकार से डबली ओएचो ने जो कहा है, हम चलते हैं तो अच्छा है, लेकिन फिर भी ये निर्ने तो हम सब मिलकर के ही करेंगे, हर राज्यों के सुझाव का म दे करके वबस्ताइं खड़ी कर देना, शूरू कर देना चाहिए, कहां कहें संभव होगे, उसके पैरामिटर्स क्या होगे, उस पर हमें यहां से सुचना है तो डिपार्टमेंट को चली गई है, लेकिन इसको अब इंप्लिमेंट करने के हमने रेडी रखना पड़ेगा, और जरूरत पड़ी तो अतिरिक सप्लाई भी सुनेश्चित की जाएगी, और इसका विस्तुर्ट प्लान बहुत जल्द ही राज्य सरकारों के साथ मिल करके ताई कर दिया जाएगा, हमारी राज्यों के और कहिंदर की टीम साथ लगाता और वो बातचित कर रहे हैं, काम च और मैं तो चाहूंगा कि ब्लॉक लेवल तक, हम जितना जल्दी ववस्ताइं खड़ी करेंगे और किसी ने किसी एक व्यक्ति को काम देना पड़ेगा, इन कमीटियों की रेगुलर बैटे को हो, उनकी ट्रेनिंग हो, उनकी मोनिटरिंग हो, जो ओनलाइन ट्रेनिंग होती ह यह वो भी शुरू हो, हमें हमारा रोज मरा के काम के साथ कोरोना से लड़ते लड़ते भी इस एक व्यवस्ता को भी विक्सित तुरंद करना पड़ेगा, यह मेरा आगरर हैगा, जो कुछ सवाल आपने कहे हैं, कौन सी वैक्सिन कितनी किमत में आएगी, यह भी तरह नहीं ह मुल भारती वैक्सिन अभी दो मैदान में आगे हैं, लेकिन बहार के साथ मिलकर के हमारे लोग काम कर रहे हैं, दुनिया में जो वैक्सिन बन रही हैं, बेबी मैनुफेक्शिन के लिए भारत को के लोगों के साथ ही बात कर रहे हैं, कंपनियों के साथ, लेकिन इन सारे वि को उसका rejection आता है, आज भी आता है, भी साल के बाद भी आता है, तो ऐसा इसमें भी संभव है, निर्णे वज्ञानिक तराजु पर ही तोला जाना चाहिए, निर्णे उसकी जो authorities है, उन authorities के certified व्यवस्था से ही होनी चाहिए, हम लोग समाज जीवन की चिंता करते हैं, लेकिन हम सब जानते हैं, हम कोई वज्ञानिक नहीं है, हम इसके expertise हमारी नहीं है, तो हमें दुनिया में से जो व्यवस्था के तहज जो चीज़ा आती हैं, आखिर कर उसी को ही स्विकार करना पड़ेगा, और उसको स्विकार करके हम आगे चलेंगे, लेकिन मैं आप से आगर करूंग कि आप के मन में जो योजना हो, खास करके वैक्षिन के समन में, किस प्रकार से आप डिलिवरी नीचे तक ले जाएंगे, आप जितना जल्दी बहुत डीटेल प्रान करके लिख करके भेजेंगे, तो निर्ने करने में सुविधा होगी और आपके विचारों का ताकत इसमें बहुत है, राज्यों का अनुभव बहुत एहमियत रखता है, क्योंकि वहीं से ये चीज आगे बढ़ने वाली है, और इसलिए मैं चाहूंगा कि आपका बहुती एक प्रकार से प्रोयक्टिव पार्टिसिपेशन इसमें बनें, यही मेरी अपेक्षा है, लेकिन मैंने पहल है, यही मेरी आप सब से रिक्वेस्ट है, आज मेरी तमिलनाडू और पुडिचेरी के मुखमिंत्रियों से बात करने का मज़ा अउसर मिला, आंदर से मैं फोन नहीं कर पाया था सुबे, एक साइकलोन हमारे पूरवी तट पे एक्टिव हुआ है, वो कल साइद पुडिचेरी और आंदर का कुछ हिस्सा वहाँ पर आगे बढ़ रहा है, सारी भारत सरकार की टीमें बहुत एक्टिव हैं, सब लोग गए हैं, मैंने आज दो आधरनी मुखमिंत्रियों से बात की थी, आंदर के मुखमिंत्रियों से अभी इसके बात करूँगा, लेकिन करना काम, खाली करवाना, लोकों को बचाना, इस पर हमारा जोड रहें, फिर एक बार मैं आप सबका बहुत आभारी हो, आप समने समय निकाला, लेकिन मैं आगरह करूँगा कि आप जल्दी से मुझे कुछ ने कुछ जानकर ये भेजिए, धन्यवाद.